Hello everybody, welcome back to our YouTube channel. मेरे भाइयों और बहनों, जो लोग क्लास 10 और 12 में हो, all the students of class 12, 10th and 12, my dear student friends, मेरे को मैं एक वर्ड यूज़ करता हूँ स्टूडेंट फ्रेंड्स, मतलब आप लोग मेरे स्टूडेंट भी हैं, आप लोग मेरे फ्रेंड भी हैं। दोस्तों, आप लोग को मैं आज तक का फाइनल स्टेटस दे दूंगा कि फाइनली अब अपना एग्ज़ाम में क्या होने वाला है, 10 का एग्ज़ाम क्या होगा, 12 का एग्ज़ाम क्या होगा, और कैंसिल होगा या ऑनलाइन होगा, होगा तो कैसे होगा। इन सारे बातों को हाईलाइट करते हुए मैंने यहाँ पर पूरा पीडीएफ बना के आप लोगों के लिए रखा है, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। दोस्तों, मैं यहाँ पर एक एक करके आपको समझा देता हूँ, और शायद ये हम लोग का एग्ज़ाम कैंसिलेशन से रिलेटेड लास्ट वीडियो है, क्योंकि दोस्तों अब डिसीजन आने का टाइम हो चुका है। Soon we are about to get the decisions. So guys, एक बार पढ़ के आपको समझा देते हैं कि मैंने क्या-क्या लिखा है। पहला दोस्तों, I would like to see you thanks to all of you, because आप लोगों में बहुत सारे लोग थे, हम लोगों ने डेढ़ महीने से, लास्ट डेढ़ महीने से हम लोग वीडियो बना रहे हैं। कुछ दिन के लिए मैंने बंद कर दिया था जब दीदी ने अनाउंस कर दिया था कि एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों, हम लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम और कैंसिलेशन ऑफ एग्ज़ाम के लिए हम लोगों ने बहुत वीडियोस बनाए और आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत सपोर्ट दिया। आप लोगों में बहुत सारे बच्चे हमेशा से ही कमेंट करते गए, बहुत सारे लोगों ने गालियाँ भी दी, बहुत सारे लोगों ने नेगेटिव कमेंट्स भी किए, पर कोई बात नहीं है, वो उनका प्यार था। दोस्तों, अब इसको हम लोग आगे बढ़ते हैं। Finally our journey was splendid on YouTube with you all. आप लोगों का साथ ये जर्नी बहुत खूबसूरत था। Thanks to everyone who was in our YouTube exams cancellation journey और online exam since day one. Day one से आप लोगों में बहुत सारे लोग हम लोग के साथ थे, उन लोगों को भी thank you. Thanks to all teacher who always blessed me. सारे टीचर्स को भी thank you, जो बहुत सारे टीचर्स ऐसे थे जिन्होंने बहुत प्यार दिया, उन लोगों का भी thank you. And दोस्तों, हम लोगों ने मेहनत किया है और अब फाइनली देखने का वक्त है कि बॉल कहाँ जाता है, हमारे कोर्ट में आता है या नहीं आता है। दोस्तों, मैं आपको लोगों से, so now we are waiting for the official announcement of exams cancellation और ऑनलाइन एग्जाम्स। एग्जाम्स कैंसिलेशन और ऑनलाइन एग्जाम से रिलेटेड हम लोग फाइनल ऑफिशियल अनाउंसमेंट का वेट कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों से अभी तक का जो फाइनल स्टेटस है वो आपको बताता हूँ, जिससे आपके सारे कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएंगे, जो कि एक्सपेक्टेड है, जो कि आपने बहुत सारा न्यूज़ चैनल्स में भी शायद सुने होंगे। देखिए रिपोर्ट दोस्तों, लेटेस्ट में बता रहा हूँ आपको, सारा रिपोर्ट जमा हो चुका है। आप लोगों को पता होगा 6 मेंबर्स का एक्सपर्ट कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जमा दे दी है रिस्पेक्टिव अथॉरिटी को। The expert committee propose the following. क्या क्या प्रपोजल उस रिपोर्ट में दिया गया है, उन्होंने उसमें कहा गया है, अभी ये देखो मैं आपको बता रहा हूँ, ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है, ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये these are going to be happened, ये हो सकता है आपके एग्जाम में। Class 10th exams are going to be cancelled, absolutely cancelled. Absolute cancellation समझते हैं, पूरा पूरी कैंसिल। क्लास 10 का एग्जाम पूरा पूरी कैंसिल होगा। और ऐसा माना जा रहा है कि क्लास 10 का जो मार्किंग है वो क्लास 9 के रिजल्ट के बेसिस पे किया जा सकता है। तो दोस्तों, अभी जो मा, मार्किंग का पैटर्न है उसके उसको लेकर के अभी भी सस्पेंस बना हुआ है, बट स्टिल ऐसा माना जा रहा है कि क्लास टेन के बच्चों को क्लास नाइन के बेसिस पे मार्क्स दिया जा सकता है, जैसा एक्सपर्ट कमेटी के सजेशन से सुनने में आया है। दूसरा ट्वेल्व वाले बच्चों के लिए देखो, ट्वेल्व के बच्चों के लिए जहाँ तक ट्वेल्व का बात है, उनका फ्यूचर बहुत मैटर करता है, बहुत सेंसिटिव है, इसलिए उन लोगों को लेकर के हो सकता है एब्सोल्यूट कैंसिलेशन ना हो। हो सकता है दोस्तों एब्सोल्यूट कैंसिलेशन ना हो आपको लेकर के, आप लोग का एग्जाम का एब्सोल्यूट कैंसिलेशन तो नहीं होगा, लेकिन माय डियर स्टूडेंट फ्रेंड्स, आप लोगों का शायद online, online open book assessment लिया जा सकता है। ओपन बुक एग्जाम आप समझते हैं, कुछ जैसे मैंने सुबह से डिस्कस कर रहा हूँ, पेपर आपको भेज दिया जाएगा, आप उसको सॉल्व करेंगे और उसको जमा कर देंगे। क्योंकि गवर्नमेंट ने टेन थाउजेंड रुपीज़ टैब लेने के लिए लोगों को दिया था, तो ऐसा वो लोग अज्यूम कर रहे हैं कि शायद बच्चों के पास मोबाइल फ़ोन होंगे ही, तो इसको ध्यान में रखते हुए ऐसा हो सकता है। और ऑनलाइन एमसीक्यू सिस्टम में आपका एग्जाम हो सकता है, student need to give exam from home, ऐसा आपका हो सकता है। दोस्तों फाइनल अनाउंसमेंट के लिए हम लोग वेट करेंगे। द फाइनल डिसीजन, ये सब प्रपोजल्स आए हैं। The final decision will be taken by CM madam and experts, probably announced in our interest either on seven June, देखो मैंने टाइप किया था मिस हो गया, और initial days of next week, या तो सात जून तक वो आएगा, सात जून को ही आएगा, या फिर सोम या मंगलवार, मैक्स टू मैक्स आप समझ लो बुधवार तक आपको फाइनल डिसीजन सुनने को मिल सकता है। बट दोस्तों we request all the student to continue study until final announcements are coming. My dear student friend, जब तक फाइनल अनाउंसमेंट नहीं आता है तब तक आप अपने पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। ये सारे पॉसिबिलिटीज़ निकल करके आए हैं, बट फिर भी I will request you all कि थोड़ा सा और इंतज़ार करते, जब इतना दिन नहीं थके तो अब क्यों थक रहे हैं। तो दोस्तों all the best for your future, और जो भी अपडेट, जैसे भी अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप जल्दी से चैनल को शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you all, love you a lot. और मेरा नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोगों को कोई भी तरह का क्वेरीज हो एजुकेशन से रिलेटेड, कोई भी हेल्प हो, कॉमर्स के किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम हो, तो you can take my help. Thank you so much everybody, bye bye, take care. अब जिस दिन फाइनल नोटिफिकेशन आएगा उस दिन ही इस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आऊँगा भाई, ठीक है। Thank you so much, bye bye.